नमस्कार दोस्तों, मैं shakti singh rajpurohit आप सभी का स्वागत करता हूं आप ही के अपने यूट्यूब चैनल aapno rajasthan में। आज मैं आया हूं टूंकड़ा गांव में और मेरे साथ हैं जगदीश सिंह जी राजपुरोहित और इनसे जानने का प्रयास करेंगे कि jaitaran vidhansabha में इस बार किस पार्टी का सबसे ज़्यादा माहौल चल रहा है। तो सबसे पहले आपका स्वागत करते हैं जगदीश सिंह जी।
नमस्कार साहब।
तो सबसे पहले आपका यही आपके लिए यही सवाल है कि इस बार jaitaran vidhansabha चुनाव में आप किसकी तरफ है, किसको सरकार आप चाहते हैं इस बार?
हम तो फूल को चाहते हैं साहब, और फूल के अलावा हमको कुछ दिखता भी, क्योंकि देश के हित में यही है और देश की अगर आन मान शान बचानी है तो फूल को ही vote दो आप।
अच्छा, आपका कहना है अविनाश जी गहलोत। इसके अलावा कैंडिडेट आठ कैंडिडेट और हैं जिनमें से मुख्य नाम आते हैं सुरेंद्र जी गोयल जो कि कांग्रेस से हैं, दिलीप जी चौधरी जो कि आरएलपी से टिकट लाए और एक निर्दलीय प्रत्याशी हैं योगी lakshman nath जी और मुकुट सिंह रावत।
ऐसा है, अविनाश जी गहलोत जी काम करते थे लेकिन गांव में काम होने नहीं दिया। क्यों? अशोक जी ने नहीं होने दिया, वहां से बजट दिया नहीं और वहां से कोई भी काम अगर लेने भी जाते तो उनका पास नहीं करते तो वो क्या करेंगे। और अभी अगर डबल इंजन की सरकार आ जाएगी तो सब काम हो जाएगा। मेन समस्या इस गांव की है कि रोडें बराबर नहीं, रोडें खड्डे पड़ी हुई है। ये फैक्ट्री है, सब तोड़ दी उन्होंने, कुछ हेल्प की नहीं गांव की, उल्टे गांव को लॉस में दे दिया। गांव की तीन साइड में रोड जाती है, चार साइड में, और चारों साइड में रोड टूटी हुई है। वो अब के बार गहलोत जी करा देंगे, नहीं अपना क्या बोलते हैं अविनाश जी करा देंगे। गहलोत जी तो कर, कुछ करा नहीं सकते, मेरे को पता है। वो तो बनभाव करते हैं और पब्लिक के साथ वो रहते नहीं है कि पब्लिक की कोई समस्या क्या है, कभी आके पूछा भी नहीं है। और अविनाश जी आते हैं तो कुछ करने की कोशिश करते हैं तो वो करने नहीं देते हैं, पब्लिक साथ में रहते नहीं है। यही बात।
अच्छा, आपका कहना है कि राज्य में बीजेपी की सरकार नहीं होने के कारण अविनाश जी गहलोत को जो फंड मिलना चाहिए वो फंड राज्य सरकार उन्हें आवंटित नहीं कर रही।
बिल्कुल नहीं किया, नहीं किया, इसीलिए यही तो काम हो रहा है। अगर अगर गवर्नमेंट बराबर उनको सहयोग देती तो अशोक जी को भी चाहते थे, लेकिन अशोक जी ने भी उनको साथ नहीं दिया। अशोक जी अगर इनको अविनाश जी को अगर बजट दे देते और काम हो जाता तो भी हम मान लेते कि अशोक जी करवा दिया, अविनाश जी करते तो भी, लेकिन अशोक जी पैसे ही नहीं दिए उनको, इसके लिए नहीं काम कर रहे हैं वो। अभी इनके ऊपर दबाव डाल रहे हैं कि अविनाश जी काम नहीं किया, काम अब की बार कराएंगे और हम कर, हम बोल के करवाएंगे। लो बोलो, आप दो उनको vote दे के जीताओ, फिर बाद में नहीं करे तो मेरे को बोलना आप क्या बात करते हो।
अच्छा, आपका vote जाएगा कमल के फूल को और बीजेपी की तरफ आप बोल रहे हैं। इसके अलावा आप कह रहे हैं कि राजस्थान राज्य में अगर बीजेपी की सरकार आएगी तो अविनाश जी जोरों शोरों से काम शुरू कराएंगे। अब वोटिंग से हटके अगर हम देखें तो टूंगड़ा गांव में प्रमुख समस्या कौन कौन सी है? जैसे कि प्रमुख मुद्दे जो हर गांव में होते हैं, एक तो बेरोजगारी होती है, सड़कों की समस्या होती है और पानी और बिजली की समस्या।
मेन तो मेन तो सड़क की समस्या है। आज चलने के लिए पेट की जो अंदर में आंतड़े हैं वो सब बाहर आ जाते हैं चलने के लिए। चार दिशा में, चारों दिशा में रोडे खड्डे पड़ी है, गोडगोडानी मतलब समझो आप खड्डे पड़े हैं, और उसमें भी ट्रक चालू कर दिए इस कंपनी ने, और भी तोड़ रखी रोडों को, बुरी हाल कर रखा है।
पास में एक बड़ा सीमेंट प्लांट है अल्ट्राटेक सीमेंट। वैसे दोनों प्लांट अंबुजा और बांगड़ भी नज़दीक है, लेकिन टुंगड़ा गांव के अंदर ही है अल्ट्राटेक सीमेंट प्लांट, जिसकी वजह से क्या समस्या का सामना करना पड़ रहा है आपको?
समस्या तो यही समस्या है, रोड की समस्या मेन तो, और डस्ट आता है दुनिया भर का। आज घरों के अंदर आके सोते हैं तो सुबह काला हो जाता है सिर। आज खेतों के अंदर जाके देखो तो इतना डस्ट पड़ा है कि जिसका हिसाब नहीं है। तो मुआवजा करता है, फैक्ट्री के पास में भटकने नहीं देते हैं, प्रशासन को खरीद रखा है चारों ओर, तो यही अपनी जमा कर रखी है राठौड़ी।
मुआवजा चालू नहीं किया अभी फैक्ट्री वाले?
लेकिन पब्लिक क्या कर, पब्लिक की एकता नहीं है, नहीं तो डस्ट बंद क्यों नहीं हो सकता? मुआवजा दो आप, आप फैक्ट्री चलाओ, आपको कोई मतलब नहीं। किसान को क्यों लॉस में देते हो?
इसके अलावा रोजगार का मुद्दा है, टुंगड़ा गांव में काफ़ी ज़्यादा बेरोजगार होंगे, तो उनको फैक्ट्रियों में किस प्रकार से रोजगार मिल रहा है या नहीं मिल रहा है?
रोजगार कहाँ मिले उनको? बोलते सौ दो सौ रुपया आपको तीन का देंगे। बेचारे को, को कोई बारहवीं पढ़े हैं, तेरहवीं पढ़े हैं, जाते बच्चे जाते हैं स्कूल, स्कूल की तरह ले जाके अंदर में ट्रेनिंग दे के महीने भर से बाहर निकाल देते हैं और सवा दो सौ रुपया रोज का देंगे, क्या खर्चा चलेगा उसमें? आजकल चपरासी भी अठारह हजार रुपया लेता है और ये लोग दो सौ दो सौ रुपये में से भिखारियों के बच्चों को रखा, जैसे फैक्ट्री वाला दुर्व्यवहार कर रहा है बच्चों के साथ में।
अच्छा, आपका कहना है कि टुंगड़ा गांव में सबसे पहले तो लेते ही बहुत कम युवा को है, इसके अलावा जिनको लिया जा रहा है उनके पेमेंट बहुत ज़्यादा कम देते हैं। और इसके अलावा बात करें तो टुंगड़ा गांव में पानी और बिजली की कोई समस्या है क्या?
पानी बिजली की कोई समस्या नहीं है,
अविनाश जी के राज में ये सही चल रहा है।
अविनाश जी के राज में सब चल रहा है, बस रोड में और बगैर में जो कुछ बजट चाहिए, लेकिन वो बजट अशोक जी पास नहीं किया, नहीं किया। बहुत बहुत धन्यवाद। आप अब की अब की तार अब की बार बुरी तरह से हारेंगे पक्का, आप टेंशन मत करो, आपका पोया हुआ फल आपको मिल जाएगा।
इसके अलावा बात करें तो इस बार जो कैंडिडेट jaitaran vidhansabha में चुनाव में है, उसमें एक कैंडिडेट है योगी लक्ष्मण नाथ जी, जिनकी लहर काफ़ी ज़्यादा तेज दिख रही है यहाँ पर, तो इनके बारे में आप क्या कहना चाहोगे?
योगी जी की लहर है, योगी जी तो ठीक है, पहले अपने व्यापारिक आदमी थे, वो धीरे धीरे कोई रास्ता नहीं मिला, आखिरी में भगवा धारण कर लिया और धारण करके कि भाई भगवान से मेरे को योगी की तरफ, यूपी में योगी जी हैं तो उनकी तरफ से हम भी योगी बन जाएं और जीत जाए, तो ये असंभव है, ऐसा हो ही नहीं सकता।
कल अविनाश जी कहते हुए मिले कि ये पहले तीन साल पहले बेंगलोर में काम कर रहे थे और वहां से छोड़ के राजनीति ज्वाइन करनी थी, इसलिए उन्होंने भगवा धारण किया, ऐसा उन्होंने बोला है मीटिंग में।
बिल्कुल सही है, इसमें कोई बात नहीं। मैं खुद बेंगलोर रखा है, मुझे मालूम है। और बेंगलोर में वो कपड़े की दुकान थी इनकी, और थोड़ा बहुत प्रचारिक में चलते थे, धीरे धीरे राजनीति में घुस गए और भगवा धारण कर लिया कि यूपी में योगी चमके हुए हम भी योगी बन जाएं तो हम भी जीत जाएंगे, ऐसा थोड़ी होता है। वो मीरा वो मीर की वो विष का प्याला पीती आप ही मरे जकाली बात है।
इसके अलावा इस बार कांग्रेस से टिकट दिया गया है सुरेंद्र गोयल जी, जिन जो बीजेपी से पांच बार jaitaran में विधायक हो चुके हैं, तो उनका क्या लग रहा है आपको?
सुरेंद्र जी गोयल का वो पहले बीजेपी में थे तो बीजेपी फूल की वजह से और जीतते थे और कुछ कार्य भी करते थे, लेकिन धीरे धीरे लोगों की बातों में आके भटक गए। तो भटकने के बाद में तो आप जानते हो गाड़ी कहाँ जाके गिरती है, आप खुद ही जानते हैं।
अच्छा, इसके अलावा एक प्रत्याशी दिलीप जी चौधरी भी हैं जिनको इस बार कांग्रेस से टिकट नहीं दिया और बागी होकर आरएलपी और एएसपी से उन्होंने टिकट लाकर चुनाव मैदान में है।
देखो जी, अपन दिलीप जी के बारे में हमको कुछ मालूम नहीं, अनुभव नहीं है, क्योंकि कांग्रेस के बारे में वो तो एक पार्टी अलग है, मेरे दिमाग से बाहर पार है ये पार्टी, मेरे दिमाग में आती नहीं है। क्यों ये देश हित की पार्टी नहीं तो मैं क्यों बात में करूं? कभी वो कांग्रेस में जाए, चाहे निर्दलीय में जाए, चाहे कहीं भी जाए, डेढ़ में जाए, मुझे क्या लेना देना उससे।
आपके हिसाब से फाइनली कौन जीत सकता है? एक कैंडिडेट और है मुकुट सिंह जी, जो कि मंगरी इलाके में उनकी काफ़ी ज़्यादा पकड़ है।
देखो जी, हम ये नाम ही पहली बार सुना है और मुझे दिमाग से बाहर है। मैं तो बीजेपी को जानता हूँ, फूल जिंदाबाद, अविनाश जी जिंदाबाद है, बस ये जानता हूँ।
तो ये थे मेरे साथ जगदीश सिंह जी राजपुरोहित। मैं हूँ टूकड़ा गांव में। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। देख रहे हैं आप aapno rajasthan, मैं shakti singh rajpurohit। जय हिंद।